दोस्तों ये है GS World की एक बहुत ही बहतरी टेस्टरीज हम इसकी तारीफ जीतना करें उतना कम होगी आपका जो एकजाम होने वाला है UP PCS Prelims 2024 का उसी के लिए ये GS World की साथियों 14 वी टेस्टरीज है हर एक टेस्टरीज अपने आप में एक खास होती है तो मैं 14 टेस्टरीज इसलिए लेकर आया हूँ साथियों ये जो 14 टेस्टरीज है इसमें खास बात ये है कि इसमें जितने भी प्रशन हैं सब के सब नए प्रशन है नए प्रशन पुजो भी पुराने एक्जाम हुगे हैं अब तक उनको बेस को देखते हुगे नए प्रशन बनाया गया है जिनकी आने की संभावना अधिक से अधिक हैं और वो नए प्रशन साथियों इस आधार पर हैं कि जिसने भी करेंट अफेयर के जो इंडेक्स हैं सुचकांग उसको इसमें सम्मलित किया गया है इंडेक्स को और करेंट अफेयर के बेस पर आजकाल जो GS के क्वेश्चन बनते हैं आप सबको मालूब GS के ज्यादातर क्वेश क्योंकि साथियों जो previous year का क्वेश्चन होता है उस question में तो लगभख सब लोग तयार के रहते हैं वो तो सबका तयार होता है अगर वो आएगा तो सब बच्चे उसको करेंगे लेकिन चैलेंज होता है नए प्रशनों को कौन ज़्यादा ज़्यादा सौल्व कर लेता है वो आज नहीं आई तो इसलिए हमें दुबारा बनाना पड़ा साथियों मेहनत काफी लगती है तो आप लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना अगर नए हैं तो चलिए हम लोग पहले प्रशन पर चलते हैं क्या कह रहा है हमारा पहला प्रशन साथियों हम से पूछ रहा है कि बिशो का पहला ACI किंग वल्चर कंजर्वेशन सेंटर उत्तर परदेश के फरेंदा छेतर में इस्थापित हो रहा है तो यह किस जिले में आवस्थित है तो साथियों इसका जो उत्तर होगा यह महराज गंज आप्शन नंबर भी उत्तर परदेश का जो महराज गंजिला है जो नेपाल और बिहार दोनों से सीमा साजा करता है तो नेपाल में यह इस्थापित हो रहा है तो बात हुए ये साथियों, ये एशियाई King Vulture क्या है, तो हमारे एशियाई देशों में लाल गर्दन वाले गिद्ध पाये जाते हैं, तो लाल गर्दन वाले गिद्ध को जो है King Gद बोला जाता है या King Vulture बोला जाता है, तो जिनकी संख्या बहुत तेजी से घटी, जिसके क जारण इनको red list में सामिल कर दिया गया. इनको कैसे बचाया जाए इसी के लिए यह जो conservation center, जो है महराज गंज में बनाया जा रहा है इनकी संख्या घटने का दो रीजन है साथियों एक तो इनका आवास का जो बिनास हुआ आवास और दूसरा इनमें जो पसूं को जो है डाइकलो फेनिंग नाम की दर्द दरवा दी जाती है और पसूं किसी तरह से मृत्यू हो जाती ह उन पस्यों को ये लाल गर्दन वाले की दगर खाते हैं तो उनमें ये जहर का काम करता इसलिए भी मर जाते हैं यही दो रीजन है बहुत बढ़िया परशन साथियों इसको आप लोग अपने जहन में उतार लेजिएगा आगे हम लोग बढ़े अब दूसरा वाला देखते ह साथियों बहुत बहतरीन परशन है ये इसमें आपसे कह रहा है कि कौन सा सही नहीं है तो दूसरे वाले परशन में कौन सा ये सही नहीं है तो जो सही नहीं होगा उसी को बताना है तो पहला पढ़ें असम में इस्थित भूपेन हजारी का पुल देश का सबसे लंबा पुल यस ये बाते सही है इसको याद कर लीजिए बी वाला कह रहा है कि मुंबई में इस्थित अटल सेतू भारत का सबसे लंबा समुद्री पूल है ये तो सड़क पूल ये समुद्री पूल है तिये भी बात सही है सी वाला कह रहा है जम्मु कस्मीर में इस्थित चिनाब रेल ब्रीज संगलदान और रियासी जिले को जोडता है तो ये भी बाते सही है साथ ही जब तीनों बाते सही है इसका मतलब आँख मूंद कर हम लगा दे यही चौथा गलत होगा तो चौथा क्यों गलत है ये हमें बता तो ये इसमें एकल सड़क की जगव पर ये डबल लेन वाली सड़क लिखना चाहिए था तो ये आप्शन डी इसलिए हमारा गलत हो गया आगे हम लोग देखें तीसरा में साथियों कह रहा है वैश्विक उर्जा संक्रमण सुचकांग दोहजार चौबिस में भारत की इस पर है तो साथियों दोहजार चौबिस में वैश्विक उर्जा संक्रमण के मामले में 63 में नंबर पर है ये दोहजार चौबिस का है और 2023 का ये जो डाटा है यहां लोग कन्फ्यूज हैंगे ये 63 में अस्तान पर था 2023 में आगे हम लोग बढ़ें देखें साथियों देश की परवेश परिच्छाओं को फुल पुरूब बनाने के लिए यानि पारदर्सी बनाने के लिए जून 2024 निमलिखित में से किसकी अध्यस्ता में एक उच्छ अस्तरी समिती गठित की गई थी तो साथियों पूछ रहा है जो इस समय जब से नीट का पेपर लिख और उसके बाद उन्होंने एक के राधा किष्णन की अध्यस्ता में एक समिती गठित की की परिच्छाओं को फुल पुरूप कैसे बनाया जाए जाए जून 2024 में तो आप्शन नंबर सी हो जाएगा के राधा किष्णन के बारे में आप लोग को मालूम होगा ये एक फैक्टिस में आपको सीखेंगे पहला में करा है सन्मिधान सभा में महिलाओं महिला सदस्यों की संख्या 15 थी तो यस मेरे भाई बिलकुल सही बात है जो सन्मिधान बनाने के लिए सन्मिधान सभा गठित की थी उसमें कुल महिलाओं की संख्या 15 थी तो ये बात सही है पहल से सनिधान सभा के लिए निर्वाचन या नियुक्त किया गया था तो आप्षन ये कथन जो दोनों दूसरा वाला भी सही है तो सरोजनी नाइडू के बारे में एक और फैक्ट पूछा जाता है यह भारती राश्टी कांग्रेश की प्रथम भारती महिला अध्यच थी प्रथम आप्षन नंबर बी हमारा खनीज दिया है और दूसरी तरफ उसका उप्योग दिया है तो कौन सा सही नहीं है उसे पकड़िये आप तो कोबाल्ट होता इसका जो उप्योग लीथियम आयन बैटरी जो हलकी जो मतलब अच्छी क्वालिटी की हलकी बैटरी बनाने के लिए प यही गलत है, तो option number B हमारा उत्तर हो जाएगा, यही गलत है, क्यों गलत है? गいきます dealing का उपीयोग जो स्वच उर्जा बनाने की जो टेकनिक होते हैं, उन टेकनिक में प्रियोग किया जाता है, यह, तो आप लोग इसको याद रखीएगा, यही गलत है, और बाकरि सब सही है, कोबाल्ड का प्रियोग लीथियम में, टाइटिनियम का प्रियोग जेलेरी में, और एनाडियम का प्रियोग इस्टियूल उद्धियोग में बहुत पढ़िया, सातवा में हम लोग चलते हैं, देखें सातवे में आपसे क्या पूछ रहा है वर्स 1937 में लाय गए देखमुक अधिनियम, 1937 में देखमुक अधिनियम लाया गया था, ये आपसे पूछ रहा है तो याद रखिएगा कब लाया था, 1937 में, तो इसका संबंद किस से था, यानि क्यों लाया गया था, ये आपसे पूछ रहा है तो मेरे भाई देशमुख नाम के एक ब्यक्ति थे वो सन्मिधान सभा में एक बिल पेश किये थे महिलाओं को भारती महिलाएं जो थी भारती बिधवा महिलाएं उनको जो है संपत्ति का अधिकार देने के लिए तो अप्षन नमबर सी हो जाएगा हिंदू महिलाओं के लिए संपत्ति का अधिकार देने के लिए देसमुख ने एक अधिनियम पेश किया जिसे देसमुख अधिनियम कहा जाता है अगर यही 1929 दे दिया होता 1929 में तो 1929 में भी यह एक अदिनियम पेस किये थे वो था महिलाओं को तलाक लेने का अधिकार तो फिलाल 37 में हिंदु महिलाओं के संपत्ति का अधिकार हो जाएगा देखें आठवा में साथियों क्या पूछ रहा है आपसे बहुत पहतरीन परशन होंगे सातियों एक से बढ़कर एक आपको परशन मिलेंगे बहुत पहतरीन पहतरीन आपको बस क्योवल बने रहना है वीडियो के अंतर तक और अच्छे से सुनना है यहाँ पर सारी चीजे को जो है explain की जाती है आगे हम लोग देखें आठवे में तो जो 1947 में आजादी के बाद जो मंतरी मंडल बना था पहली बार उसमें कौन सा सहीन नहीं है उसे हमें बताना है तो पहला है HC भाबा को वारिज विभाग मिला था और जबकी रफी अहमद की दोई को संचार विभाग मिला था तो यस ये बाते सही है और दूसरा में साथियों आप लोग को जानते है राजन प्रसाद को खाद और क्रिसी भी भाग मिला था और जबकी जान मताई को ये रेलवे और परिवान भी भाग मिला था इस में कहा रहा है नवय में एक कथन दिया है और एक कारण दिया है तो कथन कारण को पड़कर हमें उत्तर दे देना है तो क्या है हमारा कराय बेरू बाड़ी मामले 1960 में उस्तम नियाले ने परस्तावना को सन्विधान का भाग माना तो नहीं भाई बेरू बाड़ी संग मामला यानि ये केस जो 1960 में बेरू बाड़ी का केस आया था इसमें सुप्रिम कोट ने कहा कि भाई प्रस्तावना जो है यह सनुधान निर्माताओं की सोच है उनकी मस्तिस्ट की कुंजी है लेकिन इसे हम सनुधान का भाग नहीं मानेंगे तो उसमें नहीं माना गया था तो यह गलत हो जाएगा आप लोग याद रखिएगा बेरू-बाडी मामले में प्रस्तावना को सनुधान का भाग नहीं माना गया, फिर आया केशवननंद 1973 में उसमें माना गया और फिर आया LIC मामला उसमें भी सनुधान का भाग माना गया तो यहाँ पर LIC आफ इंडिया मामले में उस्तम नियाले ने प्रस्तावना को सन्विधान का आंतरिक हिस्सा माना तो यह बात सही है यानि ए गलत है और सही है तो option number C हमारा सत्य हो जाएगा बहुत बढ़िया आगे देखें हम लोग दसों में दसों में आप लोग को मालूम होगा कितना बेहतरीन परश्न है यह कह रहा है कि भारत में लौटते मानसून लौटते मानसून यानि रीट्रेट मतलब लौटना तो लौटते मानसून का मौसम किस समय होता है इगारा में देखते हैं क्या है साथियों बहुत बढ़ियां देखें इगारा में आप लोग को मालूम हैगा आप लोग जरा सभी घबडाये ने देखो कितना सरल परस्न इतने बड़े सब्दों में दिया है आपको थोड़ा सा दिखा दूँ आप लोग को मालूम है नागरिक तक कैसे मिलेगी इसके बारे में बताता है छटवा कहता है जो लोग पाकिस्तान से इंडिया आए उनको कैसे नागरिकता मिलेगी साथवा कहता है कि जो लोग इंडिया से पाकिस्तान गए और फिर पाकिस्तान से यहां चले आए इंडिया में तो उनको कैसे नागरिकता आठवा में ये बताता है कि जो भारती मूल के ब्यक्ति है यानि ऐसा ब्यक्ति जो बिदेश का नागरिक है लेकिन उसके दादा दादी नाना नानी माता पीता में से कोई कभी भारत का नागरिक रहा हो तो उसे भारती मूल का ब्यक्ति कहा जाता है तो आठवा भारती मूल के व्यक्ति को नागरिक्ता कैसे मिलेगे उसके संबंद में है नववा क्या है कि कोई व्यक्ति एकल नागरिक्ता से संबंदित प्रावदान है यानि आप भारत के नागरिक हैं तो आप से वच्छा से किसी दूसरे देश की नागरिक ले लेंगे नागरिक्ता ले लेंगे तो आपकी नागरिक्ता अपने आप समाप्त हो जाएगी तो यह तीसरा से सम्बंदित है यह भी सही है यहां और दसवा में यह कहा गया है कि नागरिक्ता जो है बनी रहेगी वो समाप्त नहीं की जाएगी किरिसी की जो जिसको नागरिक्ता मिली है बेवज़े यह हो जाएगा और इग्राहवा में कहा गया है कि नागरिता से संबंदित कानून बनाने का अधिकार सिर्फ संसद को है तो इसका मतलब अब हम देख ले एक सी वाला तीन और चार तो सीधे सीधे हैं एक ए और वी उल्टे हैं तो आप्सन में हम लोग मिला ले हमारा कौन सा आप्सन नहां बन रहा है अप्सन नमबर यह तो बहुत बढ़िया आगे चले हम लोग देखते हैं बारहवे में क्या है भारत की सबसे लंबी नदी गंगा नदी किस राज से होकर बहती है तो साथियों आपको हम बता दें इसी तरह से एक यूपी से सम्मंदित प्रशन पूछा याता है यूपी स्पेसल में भारत की जो गंगा नदी है वो उत्तर प्रदेश के बिजनोर जिले में प्रवेस करती है और बलिया में निकल जाती है बिहार को तो B.B. विजनोर में आती है और बलिया से चली जाती है तो ये तो ये हुगा लेकिन ये पूछ रहा है भारत की सबसे लंबी नदी गंगा निमलिखित में से किस राज से होकर बहती है तो आपको मालूम होगा साथियों गंगा नदी उत्राखंड से निकलती है उत्राखंड, यूपी, विहार, जारखंड, पस्चिम, बंगाद, उत्राखंड ये हो जाएगा उत्तर आपका चीजों को मैं अच्छे से एक्स्प्लेन करता हूं साथियों क्योंकि मैं चाहूं तो आप सन बता के फट से निकल सकता हूं लेकिन वो आपको साथ ना इंसाफी होगा क्योंक तो साथियों, अंतर राजी ब्यापार और वारिज, राज सूची के अधिन एक बिसे है, एक राज का बिसे है, तो मेरे भाई नहीं, एक मतलब अंतर राजी ब्यापार ये राज सूची का बिसे कैसे होगा, ये केंदर सूची का बिसे है, संग सूची का, तो ये गलत हो गय बी वाला में कह रहा है अंतर राजी प्रवासन यानि एक राज से दूसरे राज्यों का जो माइग्रेशन है राज सूची के अधीन एक राज भी सहे है नहीं मेरे भाई संग सूची का भी सहे भी गलत हो गया अंतर राजी संगरोध संग सूची के अधीन एक संग का भी सहे यस ये बाते सही है संगरोध का मतलब होता है क्वारंटाइन जैसे कोई संक्रमन टाइप की बीमारी फैली जैसे कोरोना फैला था तो आप लोग सुनोंगे क्वारंटाइन की हिंदी होती है संगरोध तो संगरो वह राज का नहीं बलकि ये भी संग का मामला होता है, संग सूची का भी से, तो ये भी गलत हो गया, तो सी के वल सत्य है, चवदर में हम लोग चलते हैं, तो चवदर में आप से क्या पूछ रहा है साथियों, बहुत बढ़ियां देख रहे हैं यापर, कई सारा जो है आपको वो रैंक दिया हुआ है, सूचकांग के बारे में है, तो एक तरफ सूचकांग है, दूसरी तरफ भारत में उसका रैंक क्या है, तो जलवायू परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांग 2023 में भारत का सातवा स्थान है, ग्लोबल साफ्ट पावर इंडेक्स 2024 में ये 29 स्थान है भारत का वैश्विक आतंकवाद सूचकांग 2023 में जो है 13 रैंग है भारत का वैश्विक नवचार सूचकांग 2023 में 40 रैंग है, यानि सब के सब सीधा मिले हुए है, तो आप्शन नंबर हमारा जो यहां पर होना चाहिए, भी होगा, ये वाला, आगे देखे हम लोग 15 में, 15 में साथियों देखें, देखने में तो भारी भर कम है साथियों, लेकिन इसमें कोई दम नहीं है, देखिए सिर्फ आप लोग देखिए किस तरह से हमको उल्जाना जा रहा है, तो देखें, इसमें कह रहा है कि लोग सभा अध्यच का जो चुनाव होता है, वो साधारन मस्ते नहीं, तो ये चीजें देकर हमारा कथन को गलत कर दिया है, गलत हो गया, तो इसका मतलब एक जहां जहां होगा, तो ये गलत है, तो ये गलत पूछ दिया है, तो एक जहां होगा, वो सही होगा, क्योंकि असत्त पूछा है, क्यों है यह जो ब्यक्ति स्पीकर होता है, उसे सदन में कामकाज और नियमो देश के सन्मिधान कानून के बारे में जानकारी जरूरी नहीं है मेरे भाई जानकारी जरूरी होता है ऐसा क्यों कह दिया नहीं है तो बिना जानकारीय का वो स्पीकर बन जाएगा तो ये भी जो है गलत हो गया हमारा नहीं की वज़े से तीसरा है सामान लोकसभा का चुनाव अध्यासर सम्मती से होता आया है ये बात यहां तक सही है लेकिन सोतंद भारत की इतिहास में इस पद के लिए अब तक एक बार चुनाव हुआ है एक बार नहीं मेरे भाई तीन तीन बार चुनाव हो चुका है और चौबिस में भी इसी परिस्थिती थी चुनाव होगा लेकिन हुआ नहीं तो ये भी गलत हो गया बावन में हुआ था सण सट में पचहतर में तो ये भी गलत हो गया तीसरा भी चाउथा में कराए नीलम संजी उरेड़िया और सोमनाथ चटर जी ने अपनी नियुक्ति पद को लेकर लोकसभा अध्यच को टतर्ष रहने के सिद्दान्द को मानते हुए अपनी पार्टी छोड़ दी तो आपको बता दें लोकसभा अध्यच को टतर्ष रहने के सिद्दान्द को मानते हुए साथियों केवल नीलम संजी उरेड़िया ने पार्टी छोड़ी थी जबकि यह सोमनाथ चटर जी को पार्टी से निकाल दिया गया था यह छोड़े नहीं थे इनको निकाला गया था क्योंकि भाग जाना और भागान दोनों अलग होता है तो यह भी गलत हो गया तो इसका मतलब असरत्य पूछा है चार के चारों असरत्य है आप्सन नमबर सी साथियों 16 में हम लोग देखते हैं नमलिखित में से किसे यूनेस्को के क्रियेट्व सिटीज नेटवर्क में भारत का पहला साहित सहर गोसित किया गया है तो किसे UNESCO के Creative Cities Network में भारत का पहला साहित का सहर घुशित किया गया है तो किसे कोजी कोड केरल का एक फेमस सहर है आप्शन नमबर B तो 17 वाले में हम लोग देखते हैं क्या है 17 वाले में देखें बहुत मज़ेदार प्रशन है ये दिसको देखें कैसे कैसे आपको थोड़ा सा मुर्ख बनाना चाह रहा है 17 में मध्यकालिन सासक एक थे उनका नाम थक कुली कुतूब शाह उन्ही के संबन्द में तीन कथन दिया है और इन्ही कथनों को पढ़कर आपको सही उत्तर दे देना है तो पहला पढ़िए पहला क्या कह रहा है तो मुहम्मत कुली कुतूब शाह गोलकुंडा के साही वंस के संस्थापक थे मेरे भाई साही वन्स के चौथे या पांचवे सासक थे ये जब चौथे पांचवे सासक हो गये तो ये संस्थापक कैसे हुए तो ये तो गलत हो गया और ये गद्धी पर बैठे थे 1580 में यानि सुलहवी सताबदी में और यहां करा है उनके सासनकाल में हाइदराबाद का निर्मार 14. सदी में हुआ था तो मेरे भाई जब ये 16. सदी में गद्धी पर बैठे तो 14. सदी में निर्मार कैसे हो जाएगा ये भी गलत है तो ये दोनों गलत हो गया सी वाला वे दक्कनी उर्दू के पहले कभी माने जाते हैं दक्कन छेत्र में एक भासा उर्दू टाइप की बोले जाते हैं उसे उर्दू दक्कनी उर्दू कहते हैं तो ये कुली कुतूसा दक्कनी उर्दू के पहले कभी माने जाते हैं तो विकल्प तीन हमारा सत्य है आगे हम लोग 18. देखते हैं भारत में जंगली गधे का प्राकृतिक निवास अस्थान कहां है तो मेरे भाई भारत में जंगली गधे का प्राकृतिक निवास अस्थान जो है वो गुजरात के कच्छ कर रन में है आपसन C वो 9 देखते हैं देखते हैं साथियों ये एक तरफ ब्यक्ति दिया है एक तरफ नियुक्ति तो ब्यक्ति और नियुक्ति को हमें मिला देना है अच्छे से बहुत बेहतरीन परश्न ब्यक्ति नियुक्ति ब्यक्ति है अब में दिया है जो सबसे अच्छे से मालूम है पहले वही मिलाते हैं हमे पेड़ सूद आपको मालूम है यह CBI के निदेशक हैं और हीरा लाल सामरिया मुख सूचना आयूक्त हैं तो A4 पर D1 पर तो आप्षन नंबर यह होना चाहिए हमारा आप्षन A यही उत्तर होगा आगे बढ़े हैं हम लोग 20 में देखते हैं क्या है साथियों देखें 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 बीसवा में हमसे क्या पूछ रहा है यह थोड़ा सा इसमें गड़बड़ी किया है साथियों इसमें समझने का सिर्फ खेल है थोड़ा सा आप समझ लिए तो आप इसे जो है बहा ले संसद की देन है यह सही बात है अनुछेद 118 में संसद अपनी प्रक्रिया और कान संचालन को रेगुलेट करने के लिए नियम बनाने का अधिकार है यह भी बात सही है वर्तमान में विभागों के संबंद अस्थाई समीतियों की संख्या 24 है जिनके छेतरा अधिगार में भार की साथियों कह रहा है कार मंत्रणा समीति का कार यह सिपारिश करना है कि सरकार द्वारा लाये जाने वाले बिधाई तथा अन्यकारों को निप्टाने के लिए कितना समय नियत किया जाए तो यह सब जो प्रक्रिया है साथियों कार मंत्रणा समीति का नहीं है यह नियम समीत होता है और यह कार मंत्रा समयते हैं एक सदन से संबंदित होती है आगे बढ़े हम लोग एक किसों देखते हैं हाल ही में बिश्व टेबल टेनिस कंटेडर एकल खिताब जीतने वाली पहली भारती टेबल टेनिस खिलाडी बन गई हैं तो कौन सी ऐसी महिला है जो बिश्व टेबल टेनिस कंटेडर में एकल खिताब जीतने वाली भारत की पहली टेबल टेनिस महिला बनी है तो साथियों हैदराबाद की स्रीजा अकूला आप्शन नमबर बी तो देखें 22 में क्या है स्वयम और समाज के लिए योग यह एक थीम है यह किसकी थीम है राश्ट्री योग ओलंपियाड दोजार चौबिस में जो मनाया गया कहां मनाया गया करनाटक के मैसूर में इसका उद्गाटन कौन किया करनाटक के राजपाल तो आप्शन नमबर भ देखें 23 में भी बहुत बढ़िया प्रशन है इसमें क्या कह रहा है परिच्छा को जो लिकेज है उससे समन्दित है जो कानून बना है परिच्छा के लिकेज से देखें कितना बढ़िया सवाल है तो 21 यून को सारजोनिक परिच्छा अधिनियम 2024 को बनाया गया इसके संदर में कथन है दोठो इनी को पढ़कर सही उतर दे दीजिए तो पहला कथन पढ़ेंगे तो इनमें परतियोगी परिछाओं में अनूची साधनों का इस्तेमाल पर 3-5 साल की सजा 10-10 लाग से 1 करोड का जुर्माना का प्रावधान है यस सही बात है ये बात सही है ऐसा ही प्राव अपराद माने जाएंगे गहर जबानती अपराद होंगे इस मामले में आपकी जबानत भी नहीं होगी और मामले की जात पुलिस अधिच्छक और उसके समकच अधिकारी करेंगे तो नहीं भाई पुलिस अधिच्छक के नीचे एक होता है पुलिस अधिच्छक का इंग्लि तक के लोग या उसके ऊपर के लोग करेंगे केवल, उसके नीचे के नहीं करेंगे, तो ये गलत हो गया, तो यानि पुलिस अधिच्छक के नीचे DSP के लोग भी कर सकते हैं, तो केवल एक यहां पर हमारा सही होगा, आप्शन नमबर A, देखें हम लोग यहाँ 24 में क्या करा है नरेंद मोदी के नेतित वाली सरकार तीसरे कारकाल के सपत हिलेने के बाद भारत की यात्रा करने वाले पहले बिदेशी कौन है तो कह रहा है साथियों जैसे ही मोदी तीसरी बार परदान मंत्री बने तो मोदी के यहां कौन सा बिदेशी सबसे पहले आया तो साथियों मालूम है हसीना यह बहुत वायरल भी था जैसे ही मोदी तीसरी बार प्रदान मंत्री बने तो उनसे मिलने हसीना आ गए तो हसीना कौन है शेक हसीना बंगलादेश की प्रदान मंत्री option number C 25 क्या है साथियों यहां पर देखें बहुत बढ़िया प्रशन साथियों क्या इसमें पूछ रहा है एक वदहावन बंदरगा जो है महराष्ट में बन रहा है तो वही उसी के बारे में है वदहावन बंदरगा बन रहा है PM गति शक्ति कारकरम के तहट और यह Greenfield परियोजना के रूप में होगा तो यह बाते सही है Greenfield परियोजना का मतलब है कोई ऐसा प्रोजेक्ट शुरू किया जा रहा है जो जीरो से शुरू किया जा रहा है वो नंगी जमीन पर उसे जीरो से बनाया जा रहा है उसमें पहले से कुछ नहीं था तो इसकी का मतलब होता है Greenfield परियोजना तो जैसे हमारा खेत है उसमें कुछ है नहीं वहाँ पर हम एयरपोर्ट बनाने लगे तो वहाँ पर क्या हो से Greenfield परियोजना बोला जाएगा तो यह हो गया दूसरा कहा रहा है परियोजना PPP मौडल पर बनी है यानि सारजोनिक निजी भागेदारी पब्लिक प्राइवेट पार्टनर्सिप मोड में बनाई यह है मोदिकाल में सारी बहुत सारी जो है जो काम हुए इसी मौडल पर हुए है वह अधावन बंदरगा हर मौसम में काम करने के लिए भारत का सबसे बड़ा Deep Draft बंदरगा होगा Deep Draft का मतलब यह होता है साथिओं यह ऐसा बंदरगा है जो बड़े से बड़े जहाजों को भी वहन कर लेगा तो इसका मतलब यहाँ पर सभी के सभी कथन सही है D हमारा उत्तर होगा 26 में क्या है साथियों 26 में कर रहा है सयुक्त राष्ट महा सभानिम लिखित में से किस देशों के समूह को सयुक्त राष्ट सुरच्छा परिशत के नए अस्थाई सदस के रूप में 1 जनवरी 2015 से सुरू होने वाले 2 साल के कारकाल के लिए चुना है तो आप लोग को मालूम होगा साथियों सयुक्त राष्ट का एक महत्पुर अंग है सयुक्त राष्ट सुरच्छा परिशत तो उसमें 15 सदस से होते हैं 5 उसमें से अस्थाई हैं फिक्स कौन है आप लोग को मालूम है चाइना, अमेरिका, रूस, फ्रांस और युनाइटिट किंग्डम और दस अस्थाई होते हैं जो समय समय पर किये जाते हैं दो-दो साल पर तो यहां इस बार जो है पचीस, एक जनवरी दो हजार पचीस न्यूक्ती है वो पाकिस्तान, सुमालिया पानामा, डेन्मार्क और ग्रीस यह पाँचों को एक जनवरी दो हजार पचीस से दो साल के लिए न्यूक्त किया जा रहा है आगे देखे हम लोग 27 में 200 सिकल सेल दिवस 2024 की थीम क्या है तो 200 सिकल सेल 2024 की थीम पूछ रहा है साती हुए हमसे तो आप लोग को मालूम होगा 200 सिकल सेल दिवस जो हता है वो 19 जून को मनाया जाता है तो किस थीम की साथ मनाया गया तो प्रगती के माध्यम से नहीं हाँ यही है प्रगती के माध्यम से आशा option number B यही हमारा उत्तर होगा और आपको मालूम होगा sickle cell क्या होता है तो sickle cell साथियों एक तरह का अनुवानसिक रोग है यानि यह है माता-पिता से बच्चों में फैलता है यह कैसा रोग है का हम लोग को मालूम हो का हम लोग का जो RBC है blood में red blood cells होती है RBC जो red blood cells होती है हमारे blood में तो यह गोला कार होती है तो यही जो है हंसिया की तरह हो जाती है जब तो इसी को हम लोग sickle बोलते है sickle का मतलब ही हंसिया होता है तो जब यह गोला कार RBC हंसिया कार RBC में बदलने लगती है तो यह हमारे oxygen को वहन नहीं कर पाती है हमारे shell हमारे टीसूस को बहुत नुकसान होता है तवाम तरग बिमारियां होती है तो इसी वज़े से यह सिकल सेल जो है बिमारी होती है आग चले हम लोग आगे देखें 28 में साथियों बहुत एक से बढ़कर एक प्रशन है आप लोग को थोड़ा सा बस से रखना होगा कह रहा है कि यूक्रेन में शान्ती पर शिखर सम्मेलन 15 और 16 जून को कहां हुआ स्वीटजर लेंड में हुआ और स्वीटजर लेंड के किस सहर में हुआ ये आप से पूछ रहा है तब लोग को मालूम होगा पिछले 2 साल से रखना है रूस यूक्रेन का उद चल रहा है यूक्रेन में बहुत असान्ती फैली हुई है तो यूक्रेन में सान्ती कैसे आए इसके लिए 15 से 16 जून को स्वीटजर लेंड में एक सम्मेलन हुआ और कहरा है स्वीटजर लेंड के किस जगह पर हुआ तो बर्गेन इस्टा की एक सिर्जन लेंज का सहर है वहां पर हुआ तो 29 वाले में क्या है तो देखें साथ यह 29 वाला सवाल बढ़िया है यहां पर बहुत सारी चीजे यहां आप सीख पाएंगे कर रहा है कि मातरित अवकास यानि जो महिलाएं जो है मा बनने होती है तो उनको आप लोग को मालूम है उनके अवकास दिया जाता है जो सरकारी या प्राइविट में भी होती है तो उनको अवकास दिया जाता है 180 दिन यानि 6 महीने का तो उसी के संबंद में यह सवाल है या अ नारजनिक और निजी छेत्रों को कवर करते हुए दस या अधिक कर्मचारी वाले प्रतियक प्रतिष्ठान पर लागू होता है त्यानि जो छुटी मिलती है ऐसी जो है जो मा बनने वाली महिलाएं होती हैं तो यह सभी संस्थाओं पर लागू है जो दस से अधिक कर्मचारी यहां काम करते हैं चाहे वो प्राइवेट हो चाहे सरकारी उन सभी पर लागू होगा तो यह सही है मात्रित लाव संसोदना दिनियन 2017 में 26 सप्ता 26 सप्ताओं का मतलब साथियों 6 महिना का अधिकार दिया जाते यह भी सही है सेरोगेसी मामले में सेरोगेट मा तो आप लोग अधिके आपके कर्में वह करते हैं तो यह हो गया कमिशनिंग माम तो दोनों को 119 दिन का छुट्टी मिलेगा तो तीन भी हो गया हमारा यहाँ पर विकल यह तीनों सही है आगे देखें हम लोग तीस में तीस में साथियों कह रहा है अप्रेल दोहजार चौबिस में कहां संसोधन करताओं ने बावन सो साल यानि पाँच हजार साल पुरानी हडपा बस्ती की खोच की है साउध की एक संस्था है उसने खोच किया है गुजरात में बावन सो साल पुरानी हडपा बस्ती की आगे बढ़ें एक तीस में क्या है साथियों कौन सा सन्विधान संसोधन हिंदी भासा में सन्विधान के अधिकारिक पाठ के प्रावधान से संबंदी थे तो साथियों आप लोग इसका जानते होंगे बहुत फेमस टैक्त है ये जब सन्विधान लिखा गया तो इन्गिश में लिखा गया था तो हिंदी में जो है अठागौवा सन्विधान संसोधन आया कि असनविदान को एक प्रमाड़ी तरीके से हिंदी में भी लिखा जाए उसके लिए आया था साथियो बहुत बेहतरिन परशन है ये कई सारे जाब पूछा गया था तो 1987 में 1987 में आया था ये 58 संविदान संसोधन आप्शन नंबर A इसी से संबंदित था 32 में करा है कि लाड करजन द्वारा बंगाल बिभाजन हुआ तो सब को मालूम है लाड करजन 1905 में बंगाल का बिभाजन किया हिंदू-मुसलिम की आग को बढ़ावा देने के लिए तो उस समझ लोग बिरोध कर रहे थे तो बिरोध करते वक्त एक गीत गाते थे जिस गीत को रबिना टैगोर ने लिखा था गीत क्या था बांगलार माटी बांगलार जल इससे यही एक गीत था इसी टाइटल से तो इसको रबिना टैगोर ने लिखा था तो समय जब लोग सड़कों पर निकलते थे तो यही गाते थे 35 में हम लोग देखें खागोल बैज्यान को एक दोरा खोजे गए अतधिक उर्जा वाले पाइटकिल जिसका नाम रखा गया है अमयत रासू इसका नामकरण की साधार पर किया गया है तो मेरे भाई अतधिक उर्जा वाले पाइटकिल जो खोज हुई है अमयत रासू यह जापानी सुर्य देवी के नाम पर रखा गया है 36 में कौन सा दो चरम यानि दो एक्स्ट्रीम अस्थान पूर पश्चिम गलियारे से जुड़े हैं तो कौन है मेरे भाई यह सिल्वर और पूर बंदर पूर बंदर आपको मालूम है यह गुजरात में है और सिल्वर यह असम में है पूर में तो यही है एक पूर पश्चिम गलियारा है आप्शन नमबर सी हो जाएगा हमारे 34 मां का आगे देखे हम लोग 35 क्या है भारत की अस्थालाक्रिती का मांचित्र की संगठन के द्वारा बनाया गया है तो साथियों यह सवाल बहुत बेहतरीन है जब मैं IIS के तैयारी करन मेरी जब पूरी हो गए थी तो मैं एक टेस्टरी जोइन किया था UPPCS की तो मैं टेस्ट देने गया तो उसमें यह कोश्चन हमें मिला था तो हमने सोचा है हमें आ नहीं रहा था हमने सोचा यार अस्थालाक्रिती मांचित्र यह भारती बूब यानिक सर्वेच्छन के कराती होगी तो मैंने यही लगा दिया और लगाते वक्त मुझे गलती से यह बी वाला लग गया तो बी वाला लग गया तो मुझे उस समय बहुत गुसा आया लेकिन जब घर आके मिलाया तो हमने लगा कि हाँ यह सही है यही होगा तो यही होगा बारत के अस्थालाक्रिती मांचित्र ये भारती सर्वेच्छण विभाग के द्वारा ये कराया जाता है, बनाया जाता है, तो आप्शन नमबर बी ये हमारा गलती से सही हो गया था, तो ये चीज मुझे अभी तक याद है, आगे देखे हम लोग, पैलियो उन्टोलाजी, पैलियो उन्टोलाजी किस से संबंदित है मेरे भाई, आप लोग कमालों का पैलियो उन्टोलाजी जीवाश में बिज्ञान से संबंदित है, जीवाश में अधार पर पित्रवी के जीवन का इतिहास, आप्शन नमबर बी, पैलियो उन्टोलाजी जह अनुमानतक किस उचाई पर होते हैं तो साथियों आप लोग इसका उत्तर तो मिलेगा आपको यहाँ पर जो है 35,800 किलो मिटर की उचाई पर कहां से जो बिसुवत रेखा होती है आपको मालूम होगा यह यहां करकर रेखा हो गई और यहां मकर रेखा हो गई और यहां विसुवत रेखा हो गई जीरो पर तो विसुवत रेखा से लगभग 36,000 km किताबों में यही लिखा रहता है 36,000 km तो यहां पर आपको तो केवल 35,800 लिखा है तो 36,000 km पर सैटेलाइट को लाया कर छोड़ देंगे तो सैटेलाइट आपकी प्रिथवी के गती से प्रिथवी के दिशा में घोमने लगेगा तो इसी को जीयो इस्टेंशनरी सैटेलाइट बोला जाता है तो आप्शन नमबर D हमारा उत्तर होगा आगे बढ़ें 38 में क्या है भारत ने लिखित में से किन दो देशों को 12 फरवरी 2024 को अपना एकिकरित भुकतान इंटरफेरेंस यानि यूपी आई सिस्टम लांच किया तो साथियों भारत ने भी फरवरी 2024 में सिरिलंका और मौरिशस को अपना यूपी आई सिस्टम लांच किया है यहाँ पर यह याद रखियेगा बहुत बढ़िया प्रस्न है इसके पूछे जाने की संभावना अधिक से अधिक है 39 में हाली में खबरों में रहे जूलियन अनसाजे हैं तो मेरे भाई जूलियन अनसाजे एक वेपसाइट है विकलिक्स विकलिक्स नाम की वेपसाइट है उसी के संस्थापक है यह विकलिस जो जेल में बंद थे एक सूचना के लेकर इराक और अमेरिया के जो था उसमें इन जेल से छूटेट इसलिए इनका नाम आया था विकलिक्स के संस्थापक है जूलियन अंसाजे 40 में देख ले तो 40 में साथियों कह रहा है अपनिवेशिक शाषनकाल में यानि ब्रिटिस काल में मेरा दुर्गोतसो क्या मेरा दुर्गोच्षो नाम का आलेख में देश को मा दुर्गा बताते हुए घर आने का आवहन किया था किसने तो मेरे भाई बंकिमचंच चटरजी ने ये बंगाली है बंगाल में आप लोग जो मालूम है दुर्गा पूजा फिमस बहुत है तो वहाँ पर दुर्गा मा को मेरा दुर्गोट्सो नामत आलेख में ये मा दुर्गा को घर आने का आवाहन किये थे मतलब इसे एक धार्मीक प्रयोजन था तो बंकीमचन चटर जी बंकीमचन चटर जी को बहुत सारे लेक प्रचली थे पुर्गेश नंदनी बंगदर्शन और इनका जो है एक और है आनन्दमठ देवी चौधरानी जैसे इनकी बहुत सारी प्रचली द्रचनाएं हैं आगे चले हम लोग एक तालिस में यह देखिए क्या है इसमें प्रतिदीप्त जिसे फ्लोरेसेंट इंग्लिज में बोला जाता है Florescent Tube में प्रायक किस पदार्थ का उपयोग किया जाता है Florescent Tube क्या होता है पहले ये जानले जिए आप लोग पहले के जो साधी बीवा या फंक्षन होते थे उसमें जो जनरेटर वाले जो रोड लगाते थे यानि LED लगाते थे वो साथ हो एक LED जो थी वो गयस से होती थी आप लोग को मालूम होगा वो गयस ऐसे भरी रहती थी उसमें आप लोग देखते होंगे पहले दो तार सटा कर उनको गरम किया था फिर हटाया जाता था इस तरह से जलते थे और जो CFL होते थे इन सब में मरकरी का वाश्प और आरगन भरा जाता था अप्शन नंबर ए होगा अब तो सारी चीज़े LED पर हो गई है लाइट एमिटिंग डायोड आगे देखें 42 क्लोरीन की रासाइनिक अभिक्रिया के कारण जब वाता वरण में CFC यानि क्लोरो फ्लोरो कारवन इन सबसे जो फैट जादा निर्मुक्त होती है तो यह ओजोन मालिक्यूल को नश्ट करती है हम लोग को मालूम है समताप मंडल में ओजोन परते पाई या तो उसमें छेद हो जाता है तो पैरावैगनी किरण प्रिथ्वी पर आने लगती है जिसे इसकिन कैंसर का खत्रा बढ़ जाता है तो आप्शन नंबर बी हो जाएगा 43 में क्या है 43 में सातियों देखो इतना बड़ा लिखा है लिकिन इसमें कोई दम नहीं है तो किए राए किस आंदोलन के दोरान देश में बहाई चारा और राष्टी एकसा को प्रदर्सित करने के लिए दिखाने के लिए अर सामाजी नेता स्वामी स्रधानंद को दिल्ली के जामा मस्जित के इमाम पीट से उपदेश देने के लिए कहा गया एवन मुश्लिम नेता, आप सोच कर देखे हिंदु को मुश्लिम धार्मिक संस्था से उपतेश देने के लिए कहा गया और मुश्लिम नेता सेफु दीन किछलू थे, इनको अमरिश सर मंदीर की चाभिया दे दी गया यह ने इनको हिंदू धर्म में जो है जोड़ दिया गया तो यानि इसलिए हिंदू मुसलिम से मुसलिम हिंदू से जोड़ा गया यानि मुसलिम को हिंदू धार्मिक संस्थाओं से और हिंदू को मुसलिम धार्मिक संस्थाओं को एक कनेक्ट करने का प्रयास किया गया कि खिलाफ़त आंदोलन जो हुआ था हिंदू-मुसलिम एकताब बढ़ाना बहुत इसका हुआ था इसमें तो आप्शन नंबर सी किस आंदोलन दौरान ऐसा हुआ था आप्शन सी में देखें दच्छिड अफरिका में 1913 में गांधे जीने किस अस्थान से अपने 63 कार करताओं को लेकर मार्श यानि यात्रा निकाली थी तो सातियों आप लोग को मालूम होगा 1913 में अफरिका की जो सुप्रिम कोड थी उन्होंने उन सभी बिवाह यानि साधी को रद्ध कर दिया जो इसाई पद्धती से नहीं हुए थे तो सोचो इसाई पद्धती से जितनी रित रिवाज से जितनी साधिया नहीं हुई थी उनको अवैद घोसित कर दिया इसका मतलब बहुत सारे भारतियों का भी जो है साधिया अवैद हो गई और तमाम तरह के उन पर टेक्स लगाए गए तो गांधे जीने इसको बिरोध मे 1913 के दिसंबर में है जो है 63 कारकाताओं को लेकर नटाल से ट्रांसवाल तक जो है यात्रा निकाली थी आप्शन ए तो आगे हम लोग देखें 45 में क्या कह रहा है तो साथियों इसमें देखें एक तरफ सूचकांक है हमारा और दूसरी तरफ प्रथम अस्थान तो कौन सा सूचकांक किस देश में प्रथम है उसको हमें मिला देना है तो वैस्विक लेंगिग अंतराल सूचकांक यह आइसलेंड पे जाएगा यानि डी वाला तीन पर आएगा तो डी वाला तीन पर एक ही में है बीमर यही हमारा उत्तर हो जाएगा समय बचा कर हम भाग सकते हैं लेकिन हम पढ़ नहीं रहे हैं एकजाम नहीं दे रहे हैं आपको पढ़ा रहे हैं तो बता ना पड़ेगा हमें और अंतर राष्टी IP सूचकांग ये आ जाएगा दो पर संयुक्त राज अमेरिका 2024 ये परथम अस्थान पर है भरष्टा चार धा पर आया आगे चले हम लोग अब देखते हैं क्या है हमारा 46 में भारत में सोतंतरता के बाद बिक्सित पहला बंदरगाह कौन है तो साथियों कांडला बंदरगाह गुजरात का कांडला बंदरगाह जो भारत में आजादी के बाद बिक्सित होने वाला पहला बंदरगाह है यह जो मुंबई का बंदरगा है, उसके बोज को कम करने के लिए इसका निर्माण किया गया था, तो 46 आवे का उत्तर हमारा आप्शन नंबर A हो जाएगा, कब बनाया गया था? 1965 में, आगे बढ़ें, इन में से कौन सी मांग जनित मुद्रा इस्फिती का कारण है? तो साथियों मांग जनित मुद्रा इस्फिती का क्या कारण हो, पहले आपको मुद्रा इस्फिती समझना पड़ेगा, मुद्रा इस्फिती क्या होती है? तो मुद्रा इस्फिती आप लोग को मालूम होगा साथियों मुद्रा इस्फिती एक तरह की महंगाई होती है जब वस्तुओं सेवाओं के दाम तेजी से बढ़ने लगते हैं तो उसे हम कहते हैं इंफलेशन या मुद्रा इस्फिती महंगाई के दोरान हमारे रूपया की वैलू घड जाती है कोई चीज हम 5 रूपय में खरीद रहे थे महंगाई हो गई 10 रूपया में मिल रही है तो इसका मतलब साथियों यह हुआ इसका मतलब यह हुआ कि हमारा रूपया कमजोर पड़ जा रहा है अब हमें और रुपिया लगाना पड़ेगा उसी चीज को खरीदने के लिए तो ये होती है inflation यानि मुद्राइस्फिती और मांग जनित मुद्राइस्फिती क्या होती है मांग जनित मुद्राइस्फिती ऐसा होता है साथियों जब किसी चीज का डिमांड बहुत जादा हो जाए और उसकी supply न हो पाए supply बहुत कम हो जाए, demand बहुत जादा हो जाए तो वो अस्तूओं के दाम बढ़ने लगते हैं आपको मालूम होगा अभी आप कोई दुकान खो लिए आपका बिकेनत आप समान को सस्ता बेचोगे और आपका जो जरूरत से ज़्यादा बिकने लगे बहुत ज़्यादा बिकने लगे तो आप महांगा चीजों को करते चले जाओगे तो यही होता है जब सरकार की खरीद में बृद्धी जब सरकार चीजों को अधिक खरीदेगी तो माल बिखेगा तो मांग बजादा होगा तो भी महांगाई बढ़ेगी ये भी मांग जनित मुद्राज फिती है अस्थानी बीनमेदर में मूल का हरास ये भी है मौद्रिक पुर्शाहन देने के लिए अगर बैंक जो है ब्याजदर को घटा देते हैं सब लोल ले लेंगे लोल लेकर सब पैसा खर्चा करेंगे सब समान खरी देंगे सारा समान को महांगा कर देंगे तो ये भी है मांग जनित तो मांग जनित मुद्राइस फिती यही नहीं है डी वाला आप्शन नमबर डी सरम लागत में ब्रिद्धी सरम लागत में ब्रिद्धी से मांग जनित मुद्राइस फिती नहीं होती है आगे देखें अनतालिस में तो अनतालीस में साथियों कह रहा है आपसे कथनों पर विचार करके हमें सत्य उत्तर को बताना है देखें ये बांस से संबंदी थे तो साथियों केंदर प्रयायुजीत योजना के रूप में पुनर गठित राश्ट्री बांस मिशन जो 2018-2019 में सुरू किया गया था यस सही है और अर्तमान में यह सभी राज्यों आपके इनसासी प्रदेसों में जारी है नहीं भाई बांस उगए जाएगा एक इस फेस्पिक छेतर में उगए जाता है जहां इसके अनुकूल परिसितियां होती है तो सभी राज्यों में नहीं या कुछ ही राज्यों में है तो यह गलत हो गया दूसरा तो NBM में सिर्फ बांस के उत्पादों को बढ़ावा दिया जाता है बांस के साथ साथियों इसमें चार को लोगया रखे प्रोड़क्ट भी और इसको बढ़ावा दिया जाता है जाता था तो जो है अब इसे वण छेत्र माना जाने लगा तो अप्षन चार साई है तो हमारा केवल एक और चार साई होगा अप्षन नमबर ए यानि अब बास को भी वण छेत्र माना जाने लगा उन्चास में देख ले तो उन्चास में साथियों ये पूछ रहा है हमसे राश्टी वन रोपन कारकरम यानि एन एपी को खराब वन भूमी के नवी करड़ी के लिए कार्यानवित किया जा रहा है यह सही है यह योजना मांग आधारित है वनी करण के पिछले परदर्शन की परिस्थितियां बहाली के लिए उपलब्द संभावी छीड वन भूमी और बजट की उपलब्दा के अधार पर मंजूरी दी गई तो यह भी सही है एन पी ए एक केंद्र प्रायजूत योजना है एन ए पी एक केंद्र प्रायजूत योजना है यानि केंद्र का है और जिसमें राजियों के भी 40% हिस्तेदारी है तो यह सही है तो तीन के तीनों यहाँ पर सही है आप संभी हमारा उत्तर होगा पचास देखते हैं पचास में साथियों सन्मिधान में 71 सन्मिधान संसोधन अदिनियम 1992 में आया था निमलिखित में से किस भासा को सामिल करने के लिए सन्मिधान की आठवी नसूची में संसोधन किया गया था को मालूम होना चाहिए सन्मिधान की आठवीन सूची में जो है वो भासाइं रखे गए हैं जिनको माननेता प्राप्त है तो जब ये बनाई गई थी सन्मिधान में मूल सन्मिधान में तो इसमें केवल 14 भासाइं थी लेकिन सिर्फ संसोधन करके जोड़ जाड़के इसमें 22 को रख दिया गया है आठवीन सूची में तो इन 22 भासाओं में यही कह रहा है कि 177 संसोधन 1992 के माध्यम से जो है भासा जोड़ी गए इसमें सबसे पहले सिंधी जोड़ी गई थी और उसके बाद जो है फिर ये जो दूसरी बार संसोधन हुआ 177 संसोधन के माध्यम से ये तिनों जोड़ा गया कौमीने कॉंकडी मड़िपूर नेपाली यह गाली नहीं है यह मैं को ट्रिक बता दिया कौमीने उसके बाद तीसरी बार जोड़ी गई थी वह बदमास जोड़ी गई थी बोडो डोंगरी मैथिली और एक और थी जो है संथाली तो जोड़ी गई थी तो उसको भी याद रखिएगा, 22 संविधान संसोधन में, तो फिलाहाल इसका उत्तर आप्शन नमबर A होगा, एक्यानबे में क्या है, एक्यावन में, जो है इरिडा का मुख्याल है, इरिडा क्या है, भारती भीमा नियामक और विकास प्राधी करण, तो अहैदराबाद में है, आप्शन नमबर C, अब हम लोग देखते हैं, यहाँ पर जिसे 52, संविधान यह जो क्वेशन नमबर 52 है, इसमें कहरा है कि प्रतिवर्स आर्थिक समिच्छा, यानि एकोनॉमिक सर्वे बित्र मंत्राले के किस विभाग के द्वारा तयार किया जाता है, तो प्रतिवर्स आर्थिक समिच्छा, जो बित्र मंत्राले के आर्थिक मामलों के विभाग है, उसके द्वारा जारी किया जाता है, यह, 64 देख लें हम, स्वारी, 4 में, 4 में हमारा क्या है, जाओन में साथियों एक फैक्ट है, पूछा जा रहा है, आप लोग को मालू हो, बिस्वास्तर संगठन, बिस्वव्यापार संगठन, यानि डबलू टीयो में, एक समझावता पर जो, मतलब आता है, मतलब घरेलू समर्थन के सम्बंद में, साथियों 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 गलत हो गया, फिर से देखते हैं, तुम लोग देख लें, क्या कह रहा है, कराय को बिस्वव्यापार संगठन के संदर में किसी समझावते बेवस्था के अधीन, प्रदान किया जाने वाला घरेलू समर्थन, इस्पेशल एंड डिफरेंसियल बाक्स, जिसे SD बाक्स बोला जाता है, यह SD बाक्स क्या है, तो आपसे SD बाक्स के बारे में जानना चाह रहा है, कि WTO के संदर में SD बाक्स क्या है, तो SD बाक्स साथियों, जो विकास सील, गरीब देश, या कम इनकम वाले देश हैं, उनको दिया जाने वाला इन्वेस्टमेंट सहायता, आपसर नमबर C, पश्पन में देखते हैं, देखें, पश्पन वाला भई सवाल बढ़िया है हमारा यहाँ, चोल सामराज चार मंडलों में विभाजित था, यस सही बात है, बिलकुल सही है, चोल काली नमलेक्स में हमें ग्राम सासन की दो सभाओं का ग्यान होता है, उन सभाओं को उर और महासभा कहा जाता है, यह भी बात सही है, आपको बता दें, उर जो है, वो समान गाओं की आम सभा थी, और महासभा ब्राम हड गाओं के वयस पुरुसों की सभा थी, तो इसका मतलब यह उल्टा दे दिया, और यहाँ होना चाहिए था, महासभा यहाँ, यह तो यह तो आप लोग को मालूम होगा, यहाँ फिर समय क्लियर कर दूँ नई, तो डिश्टर आप लोग कंफ्यूज हो जाएंगे, यह उर महासभा, यह दूसरे के एक दूसरे कुल्टे दे दिये, इसको यहाँ रहना चाहिए था, और इनको यहाँ तब कफन सही रहता, इसलिए गलत होगे दोनों, तो एक दो केवल हमारा सही होगा, एक दो कहाँ है, आप्शन डी में है, चाहँशट में क्या है, तो चाहँशट में कथन है, कारण है, इसे पढ़कर सही उत्तर देना है, सुलावी सताबदी के आरम तक भक्ती आंदोलन अपने जनपरी रूप में हिंदू समाज के सभी हिस्सों में स्विक्रित हो गया, तो यस यह बात सही है, कथन सही है, कारण क क्यों सुख्रित हो गया क्योंकि अनेक विचारकों ने इसे अपना लिया था तो यह सई बात है याणि ए और और दोनों सई हैं और आर एका सपश्टी करण भी कर रहा है तो हमारा च्छपन हो गया 57 में देखते हैं क्या दिखा है यह कह रहा है एक फैक्ट है साहनामा के रचनाकार साहनामा के रचनाकार और प्रसिद्ध इरानी लेखक जिनका नाम है फिर्दोसी इरावी सताब्दी के हैं ये किस दर्वारी कभी थे तो ये महमूद गजनवी के दर्वारी कभी थे फिर्दोसी जो इरानी कभी है और साहनामा के रशनाकार भी है 58 में कथन A दिया है और कारण A ये कथन और कारण दिया है पढ़कर उतर देना है सलतनत कालिन राज की प्रकिति आपचारिक अर्थ में इसलामी था तो यस मेरे भाई इसलामी ही था इसमें कोई दो राय नहीं है सल्तनत कालीन अब उलेमा एक तरह की धार्मिक संस्था थी जो राज्य की नीतियों में दखल देने का अधिकार प्राप्त था जैसे अभी RSS है वो भाश्पा के नीतियों में काफी इंटर्फेरंस करती है उसी तरह से ये उलेमा सल्तनत कालीन में वहाँ पर इंटर्फेरंस करती थी नीतियों में तो ये दोनों के दोनों कथन सही है तो option A हमारा सत्य हो जाएगा तो 69 में देखते हैं जो मोदी सरकार के अभी नई सरकार बनी है तो 19 जून 2024 को काइमिरेट ने मातपूर फैसला लेते हुए खरीफ मौसमी फ़सल को कुल 14 फ़सलों पर जो है MSP बढ़ाया है तो option नमबर D होगा कराय कितने फ़सलों पर 14 फ़सलों पर अब ये खरीफ फ़सल क्या होती है जो इस समय बोई जा रही है जून में जो जुन जुलाइम बोई जाती है और रभी की फसल क्या होती है जो नौंबर दिसंबर बोई जाती है तो याद रखिएगा अब देखें हम लोग साठों में क्या है कौन सा उत्तर वैदिक जन्पत अपने दार्शनिक राजाओं और ब्रामण धर्मसास्त्रियों के लिए बिसे सुरूप से प्रसिद था तो मेरे भाई पान्चाल जो इस समय बरेली फरूखाबाद और गयरा में उस समय इसका छेत्र थ आगे देखें 61 में क्या है तो साथियों 61 में लिखा है हमारा 61 वाले प्रस्न में हमसे क्या पूछा जा रहा है फैक्ट है कई मामलों में NCRB के डाटा को लेकर तो NCRB आप लोग जानते है NCRB क्या होती है National Crime Report Bureau तो यह होती है National Crime के संबंध में National Crime के रिपोर्ट जो होती है एक साल बाद जैसे 2023 का दिया है तो 2022 का डाटा होगा 2023 वाले में अभी 2024 में जो आएगा ओ 2023 का डाटा को दिखाएगा कि कितना क्राइम कहां कैसे हुआ तो आत्महत्या की दर के मामले में सिक्कीम अंडमान निकोबार पदुचेडी सिर्ष तीन है तो यस मेरे भाई यही तीन माले यह तीन जो है यह तो सही है हमारा तो और हम आगे चलें देखते हैं क्या है 22 में महिलाओं के खिलाब अपराद के कुल मामले 21 तुलना में कम हुए नहीं मेरे भाई जो 21 में अपराद हुए थे 22 में उसका 4% और बढ़ गया तो याद रखिएगा कब नहीं हुआ बढ़ा था तो केवल एक हमारा सही होगा तो लेकिन गलत पूछा है तो गलत केवल भी होगा यहां पर असत्य पूछा है ना तो असत्य भी होगा 62 देखने 62 वाले में क्या है कि समुद्गुप ने भारत की भारत में बिक्रम सम्मोत की सुरुवात की थी तो मेरे भाई यह सरा सर गलत है समुद्गुप नहीं आपको मालूम होगा चंद्रगुप दिती को हम लोग बिक्रमादित कहते हैं तो बिक्रमादित ने सकों पर जीत किया था शकों शक सासकों पर तो जीत के बाद अपने नाम के ही मतलब अपने नाम से ही लिया हो विक्रमादित उसका नाम था ना चंद्गुपदिती का तो उसने विक्रम विक्रमादित से विक्रम संवत की एक सुरुवात किया तो आप्षन गलत हो जाएगा समुद्र गुप्त ने नहीं बलकि चंद्रगुप दिती यानि विक्रमा दित ने शुरुवात किया था दूसरा चंद्रगुप दितिक दरबार में कालिदास और अमर सिंग जैसे बिद्वानों को सरण दिया था ये भी बात सही है, चंदगुप दिती ने विक्मा दित की उपाधी धारण की अभी मैंने बताया, चंदगुप दिती का ही उपाधी टाइटल विक्रमा दित था, ये भी सही है, चंदगुप दिती जो है, चंदगुप प्रथम का उत्रादिकारी था, नहीं मेरे भाई लग तो ऐसे रहा है, चंद्गुप दिती, चंद्गुप प्रथम का उत्रादिकारी रहा होगा, लेकिन चंद्गुप प्रथम के बाद समुद्गुप आया था, समुद्गुप के बाद चब चंद्गुप दिती आये, तो ये गलत हो गया, तो कौन कौन सा सही होगा हमारा, क्यो एक दो, आप्शन नमबर ए, 63 में क्या है, कथन है और कारण है, कथन कारण को पढ़कर उत्तर दीजिए, तो मौर शासकों के बीपरित गुप्त शासकों में परमेसवर, महाराजा, महाधिराज और परमबटार कर जैसी आडम बर पूर उपाधिय धारन की, यानि ये लोग जो सई है, यहाँ पर लिखा है, जो है गुप्त सासक मौर समराज से, यानि गुप्त समराज मौर समराज से बड़ा था, तो नहीं भाई, मौर समराज बड़ा था, ये गलत हो गया, तो कहा होगा हमारा, ये सई है और गलत है, ये हो जाएगा, 64 में क्या है तो 64 में साथियों यहां पर कुछ रचनाएं है और उनका अर्थ भी दिया हुआ है तो उसी को आपको मिलाना है सूची एक सूची दो को तो तोलकापियम क्या है एक तमिल ब्याकरण है आप लोग को मालूम होना चाहिए तोलकापियम तमिल ब्याकरण है ये हो गया और तीरुकुल है यहाँ पर तीरुकुल क्या होता है दार्सनिक बिचार है इसमें यानि यह दार्सनिक ग्रंथ है मड़ी मेखले मड़ी मेखले साथियों ये एक तरह का महा काब्य है जो साहित और धार्मिक दोनों है तो ये हो गया और एक हमारा बचा सिलपादी कारम ये प्रेम कहानी है किसकी प्रेम कहानी है तो सिलपादी कारम में कोबलन और माधवी की प्रेम कहानिय है तो इस हिसाब से हमारा विकल कौन बन रहा है A3 पर होना चाहिए B1 पर होना चाहिए तो option B हमारा यही उत्तर होगा आगे बढ़ें 65 में तो साथियों यहां एक पेश छूट गया है हमारा 65 से 69 तक तो 70 से आया है तो हम सोच रहे हैं यह पेश जो हमारा चूट ही गया तो एक हम बीडियो बनाएं क्योंकि बीडियो बहुत लंबा हो जाएगा हमारा तो हम लोग इस part 1 को यही छोड़ते हैं और बीडियो के हम लोग part 2 में जो है part 2 में हम लोग यह जो हमारा चूटा है 65 से लेके 1500 तक हम लोग उसमें साल्व करेंगे बहुत बढ़ियां से क्योंकि बीडियो लंबा होने से हमें upload करने भी दिक्कत हो जाएगा और आपको देखने में भी तो मैं सोचा था आदा से जादा बता दूँगा लेकिन आप पर PDF में थोड़ा सगड़वड़ी हो गई है तो इसके चलते हम लोग यहीं रोकते हैं तो मिलते हम लोग नेक्स्ट पार्ट में तब तक के लिए नमस्कार जै